हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel electrical hub में। दोस्तों, आज की जो वीडियो होने वाली है वो ये है, अगर आप यहाँ पर 500 वाट, 600 वाट या 1000 वाट या 200 वाट, 400 वाट, जिस तरीके का भी आप amplifier डिज़ाइन करना चाहते हैं घर पर, यानी घर पे ही बनाना चाहते हैं कम प्राइस में, तो इसको काफ़ी अच्छे तरीके से आप बना सकते हैं। क्योंकि मैं इसमें पूरी असेंबलिंग की जो हमारी तरीका है वो मैं सारा इस वीडियो में पूरा डिस्कस करूँगा कि कहाँ पे हमने क्या कनेक्शन करना है, कहाँ पे क्या चीज़ हमारा लगेगा, वो सारा मैं इसमें वीडियो में क्लियर करूँगा। तो दोस्तों, अगर आप भी एक amplifier बनाना चाहते थे, आपको बजट कम है, नया amplifier 10, 15, 20 हज़ार के आसपास करीब करीब आपको देखने को मिलता है, 500-600 वाट के करीब, तो आप इसको बना सकते हैं काफ़ी कम प्राइस में। ये 5 से 7 हज़ार के बीच में आपका ये बन जाएगा। जो जो इसमें रिक्वायरमेंट होगी उसके बारे में पूरी डिटेल करूँ बताऊंगा। थोड़ा मैं बोर्ड के बारे में भी यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ। अगर दोस्तों वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे हुआ क्या मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये है हमारे पास एक 600 वाट amplifier board. मैंने इससे पहले बताया था कि ये आप समझ सकते हैं, ये एक हमारा मोनो amplifier board है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये हमारा 600 वाट है और हम इसको किस तरीके से पहचानेंगे इस वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। पहले दोस्तों, जो इसमें ट्रांजिस्टर ये लगे हुए होते हैं, ये एक ट्रांजिस्टर हमारी 50 वाट की आउटपुट दे सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, एक लगा है, दो लगा है, तीन, चार, पाँच, छः, छः यहाँ पर लगे हैं। ये ड्राइवर के लिए लगा हुआ है, छः लगे हैं, छः इधर छः उधर, यानी 12 टोटल हमारे क्या लगे हैं, ट्रांजिस्टर लगे हैं। एक 50 वाट का है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हो गया हमारा 600 वाट। यहाँ पे देख सकते हैं 12 का जीरो जीरो हो गया और 12 पंचे 60 हो गया। तो यहाँ पे ये टोटल कितना हो गया, ये 600 वाट का amplifier board हो गया ये। इस तरीके से यहाँ पर कोई भी अगर आपके पास इस तरीके का amplifier board हो तो आप पता लगा सकते हो कि ये कितने वाटेज का है। यहाँ पे देख सकते हैं, इनको हम गिनते हैं। और मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, एक 500 वाट का भी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो हमने जो कि कल के लिए यूज किया था वीडियो के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दूना दस, दस पंचे पचास, ये दस है गुणा पचास वाट का एक होता है तो बराबर दस जीरो जीरो दस पंचे पचास। तो ये 500 वाट का amplifier यहाँ पे ये है, देख सकते हैं 500 वाट का। तो इसी तरीके से आप इसकी वाटेज को देख सकते हैं कि हमारा amplifier board कितने वाट का है। चाहे आपका किसी भी तरीके का यहाँ पर amplifier हो, उसके आप ट्रांजिस्टर को गिन सकते हैं।
एक ट्रांजिस्टर लगभग आपका 50 वाट होता है। अगर ट्रांजिस्टर कोई अलग है तो उनकी आप डाटा शीट में भी देख सकते हैं कि कितने वाटेज का यहाँ पर ट्रांसफार्मर को यूज किया गया है। तो सिंपली इसमें हमारे देख सकते हैं कंपोनेंट काफ़ी कम है, कनेक्शन भी काफ़ी ईजी और काफ़ी कम होते हैं। तो यहाँ पे ये तो हम देख चुके हैं कि कितने वाट कैसे हम पहचानेंगे। अब हम कनेक्शन की भी यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सप्लाई, आपको ये दिख रहा होगा ये सप्लाई है, और यहाँ पे देख सकते हैं ये है आपकी प्लस, ये है माइनस और ये है आपकी यहाँ पे ग्राउंड, यानी प्लस माइनस बीच में है ग्राउंड। यहाँ पे जो हम ट्रांसफार्मर यूज करेंगे उसको हम यहाँ पे यूज करेंगे पचास जीरो पचास, यहाँ पे हम यूज करेंगे पचास जीरो पचास को। तो यहाँ पे हम ट्रांसफार्मर को जोड़ेंगे। इसके बारे में भी मैं बताता हूँ कि कितने एम्पियर का यहाँ पर लगेगा। काफ़ी कुछ इसमें डिस्कस, स्किप मत करना, काफ़ी कुछ डिस्कस करेंगे और बहुत कुछ यहाँ पर सीखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये आउटपुट दिख रहा है हल्का सा, तो यहाँ पे हम जो हमारा स्पीकर होगा उसको हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। ये पॉजिटिव हो गया, ये ग्राउंड हो गया। यहाँ पे देखिए दो एलईडी साथ में दी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं power high cut low cut के लिए यहाँ पे ये दे रखा है, कट जब मारेगा। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारा इनपुट के लिए दे रखे हैं, तो यहाँ पर हम इनपुट देंगे, जो भी हमारा इनपुट होगा उसको हम यहाँ पे देंगे। इनपुट वो होता है जैसे हम अगर ब्लूटूथ जोड़ेंगे तो यहाँ पर ब्लूटूथ का इनपुट देंगे, या ऑक्स के थ्रू देंगे तो यहाँ पे हम ऑक्स का थ्रू देंगे, लेफ्ट राइट और ग्राउंड। इस तरीके से यहाँ पे हम इनपुट को देंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमें कैसे चलेगा पता कि हम कितने एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज करेंगे। दोस्तों होता क्या है, ये है हमारा एक दो तीन चार पाँच छः, छः दूना बारह पंचे साठ, यानी छः सौ वाट का यहाँ पे ये है amplifier bord. तो 600 वाट का है तो या तो हम 600 वाट के ही आसपास पावर को रखें या इससे ऊपर रखें। जैसे आपने देखा होगा जो हमारा मोबाइल का चार्जर होता है उसमें लिखा होता है 18 वाट, 20 वाट, 30 वाट, इस तरीके से लिखा होता है। तो वाटेज जो हमारा निकलता है वो निकलता है वोल्ट इंटू एम्पियर इक्वल होता है वाट। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी वोल्टेज होगा और जो एम्पियर होंगे उनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वाट निकलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अगर मैं इसकी वोल्टेज की बात करूँ तो यहाँ पर हम यूज करेंगे, क्योंकि 600 वाट है, पचास जीरो पचास का यूज करेंगे तो वोल्टेज हो जाएगी हमारी 50 इंटू वोल्टेज हमको पता है कि ये 600 वाट के करीब का है ये, तो यहाँ पर हम कितना लिखें कि यहाँ पर 600 या उससे ज़्यादा आए। अगर हम यहाँ पर 10 एम्पियर का यूज करते हैं तो 500 ही यहाँ पर वोल्टेज बता रहा है, तो हम यहाँ पर 15 एम्पियर करीब करीब यहाँ पे यूज करते हैं। तो 15 एम्पियर में जो हमारी वोल्टेज आएगी वो यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह जीरो जीरो हो जाता है और पंद्रह पर पिछहत्तर, सात सौ पचास वाट हमारा क्या हो जाएगा इसमें इनपुट हो जाएगा 750 वाट यहाँ पे इनपुट हो जाएगा।
तो अब ये हमारा 600 वाट है, 150 वाट ये हमारा फालतू है। तो होता क्या है कि ये हमारे दोस्तों जो हमारी एक्चुअल इसमें लिखा होता है कि 600 वाट का ये amplifier bord है, इस पे हम सात साढ़े सात सौ वाट तक का भी लोड दे सकते हैं, चला सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा जो ट्रांसफार्मर लगेगा वो कितना लगेगा, 50 और 15 एम्पियर में, पचास जीरो पचास पंद्रह एम्पियर में यहाँ पर अगर आप ट्रांसफार्मर लगाएंगे तो जो इसकी आउटपुट होगी काफ़ी बेहतरीन होगी। अगर आप इसमें 10 वाट का लगाएंगे तो इसमें आप आउटपुट काफ़ी बेहतरीन तरीके से नहीं ले सकते, लेकिन चलेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं चलेगा। तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि हमने कितने एम्पियर का लगाना होता है। यहाँ पे ये देख सकते हैं काफ़ी आसान है। तो यहाँ पर बोर्ड के बारे में तो हमारा सारा क्लियर हो चुका है कि कितने हमने एम्पियर का कितने वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाना है। स्पीकर की बात कर ले तो यहाँ पर आप दोस्तों यहाँ पर 10, 12, 15, 18 इंच तक के स्पीकर यहाँ पर चला सकते हैं, सब woofer भी। तो अब हम बात कर लेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांसफार्मर। आपको एक ट्रांसफार्मर की ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पे ये देख सकते हैं इस तरीके का, या आप जो हमारे इस तरीके का स्क्वायर में भी ट्रांसफार्मर होता है उसको भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो ट्रांसफार्मर के भी बारे में मैं कुछ डिटेल बता दूं, जैसे इसमें दिखा रखा है कि बोथ रेड वायर 220 वोल्ट एसी है, यानी ये दोनों रेड वायर क्या है, एसी वोल्टेज है। और बोथ ब्लू वायर क्या है, ये दोनों वायर क्या है, बा जीरो बारह है। कहीं पर आपको खाली 12 वोल्ट की रिक्वायरमेंट है तो आप इन ब्लू वायरों को यूज में लेंगे। और उसके बाद लिखा है कि black wire 50 volt, red wire zero, black wire फिर 50, यानी पचास जीरो पचास का ये है। ब्लैक वायर 50 है और बीच वाला क्या है, ग्राउंड है, रेड वाला। और उसके बाद यहाँ पे देखते हैं ब्लू वायर, ये ब्लू येलो ब्लू, तो यहाँ पर बारह जीरो बारह, अगर कहीं पर जीरो बारह की ज़रूरत है तो ये वाला यूज करना है, और बारह जीरो बारह की ज़रूरत है तो ये वाला यूज करना है, ये वाली वायर को यूज करना है। तो इस तरीके से हमारे सारे वायरों के कनेक्शन भी हो जाते हैं। जो ये पचास जीरो, यहाँ पे हमारे सिर्फ बोर्ड में अभी यही वाले कनेक्शन होंगे, ये वाले, ये ये वाले कनेक्शन होंगे हमारे बोर्ड में। यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये इस जगह में यहाँ पे हमारे कनेक्शन होंगे, ब्लैक आएगा, रेड आएगा बीच में, ये ब्लैक आएगा। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे कनेक्शन होंगे। और उसके बाद आपको ये देख सकते हैं bass treble bord की ज़रूरत भी पड़ेगी। यहाँ पे हमारा एक यहाँ पे इनपुट है, यहाँ पे एक इनपुट है, यहाँ से हम जो भी इनपुट होगा हम इसको देंगे इनपुट। सपोज करो हमने इसको इनपुट दिया, यहाँ पर लेफ्ट राइट ये है, इसको हमने इनपुट दे दिया, चाहे ऑक्स से दें ब्लूटूथ से दें, और ये आउटपुट कहाँ चले जाएगा हमारा जो बोर्ड में था, बोर्ड में कहाँ पर को मैं बताता हूँ।
ये यहाँ पे को हमारा ये चले जाएगा आउटपुट, यहाँ पे ये देख सकते हैं ये। उसके बाद यहाँ पे हमारी सप्लाई मांगेगा बारह जीरो बारह या जो भी है इस बोर्ड को भी चलाने के लिए, तो उसी ट्रांसफार्मर से आप यहाँ पे क्या कर देंगे, सप्लाई को दे देंगे। तो ये तीन चीज़ हमारी यहाँ पे जो चाहिए वो यहाँ पे अवेलेबल है। ये इस तरीके से आप कनेक्शन करके एक amplifier पावरफुल बना सकते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे हमें एक उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, मैंने उसकी यहाँ पे पिक्चर्स नहीं ली हुई है, जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होगा। यहाँ पे जो ब्रिज रेक्टिफायर होगा उसकी भी यहाँ पे ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि बिना उसके हमारा एसी डीसी में चेंज नहीं होगा। तो हमारा यहाँ पे एक कैपेसिटर की होगी, यहाँ पे छः कैपेसिटर की सप्लाई बनी होगी इस तरीके से, और यहाँ पे ब्रिज होगा। इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको चाहिए होगा तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं, ऑफलाइन अवेलेबल हो जाए तो ऑफलाइन भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे एक सप्लाई होगी, जो ये वाली सप्लाई है हमारी पहले जाएगी इसमें, यहाँ एसी इन हो जाएगी। एसी इन होने के बाद जो आउट होगी वो जाएगी हमारी बोर्ड में, पचास जीरो पचास, वो जाएगी हमारी मेन बोर्ड में, जो हमारा बोर्ड है amplifier bord. तो इस तरीके से आप सारे कनेक्शन कर सकते हैं और ख़ुद के लिए एक पावरफुल amplifier को बिल्ड कर सकते हैं, काफ़ी आसान है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो से आप काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, काफ़ी कुछ जाने होंगे। अगर वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इनमें से कुछ भी आपको अगर परचेस करना है तो लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप ऑनलाइन अमेजोन से परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।